हलो स्टोंट्स वेल्कम बैग गजनाद अकडमी यूट्यूब चैनल और आज चुके हम चैप्टर नर्फ फाइव कॉंप्लेक्स नंबर और क्वाडिटी क्योशन के एक और बेसिक पार्ट को लेकर आपके समय तो सबसे पहले आइडेंटी के बारे में आप लोगो वैसे पता होगा यह हो मतलब आप लोगो को क्लास 910 अच्छे से पढ़िए तो आपने आइडेंटीस फॉर्मॉलास तो सब पढ़े होंगे फिर भी एक बार मैं आपको जनरल आइडे दे रहा हूं यहां पर कि किस तरीके होगे सर बेख जाडे इसक्वयस फ्लस की थे गवन हाटिक सब्सटता हमें सिट ऐको और मैं आप आप कोगे सरा या प्लस लेवंट तो आप कोगे सरा ये बॉस hija स्कवार है जैड़ो प्लस थ्री जैड़ऊ है क्यों उत्वार्ट के विल क्यूंग थे पढ़ा वोगा इस तरीके साप्र को एक और देखो जैड़ों मांटा गुभन अब क्या कहोगे जैट का क्यूब माइनस 3 जैट 1 इस्क्वियर जैट 2 प्लस 3 जैट 1 और जैट 2 का होल इसकाँ फिर माइनस जैट 2 का कोट क्यूब एनसर आया कोद सही आ Iraq ऐनके खो और आइडिक्ट्य और यह जैड़ बन माइनस जैड़ कितना हो जाया गाई है जैड़ वन स्क्वेर माइनस जैड़ टू का इसक्वेर अब बता समझ में आया है कि हासर आग्यां के लिए यह आइडिन्टी से जो मतलब नॉर्मली यूज होने वाली है आगे देखो अगला कंसेप्ट है मॉडूल का और कंजूगेट का ठीक है अब देखो मॉडूलस कंजूगेट क्या है लेट करो आप आपके पास एक कॉंप्लेक्स नमर है जैड बराबर ए प्लस आयोटा भी है ठीक है अगर मैं इसका तुम्हें मॉडूलस फाइंड करने को कहूं क्या कहूं मॉडूलस अफ जैड तो आप कैसे कहोगे इसको ऐसे डिनोट करोगे और क्या करते होगे यहाँ पर बूरूट एक स्क्वेर ब्लस घ्ल अबवक्त है सिंसे कंजूगेट और और क्या करते हैं के वल जो आयोटा वाला बिजिट है आपका आयोटा वाला उसका साइन चेंज करना अगर प्लस है तो माइनस लगा दो माइनस है तो प्लस लगा तो केवल आयोटा वाले की मैं कह रहा हूँ और किसी मैं नहीं कह रहा हूँ समझ में आया है ठीक है सर यह भी समझ में आ गया कि दौना चीज़ के लिए रही हुई अब आपने एक Z inverse पढ़ा होगा Z inverse का मतलब क्या है वन अपन एक प्लस आयोटा भी यही है और इसको जब मैं sol करूँगा तो मेरे पास निकलकर आता है क्या निकलकर आता है मेरे पास यह निकलकर आता है A-I- और अपन में A-square फ्लस B-square यहां तक समझ में आ गया है आगया अब मैं आपसे कह रहा हूँ कि a minus i उटा b तो z के conjugate से मिल रहा है तो इसकी जगे यह put करते हैं यहां से उठा के क्योंकि यह वाला z यही z है भी फिलाल के लिए और नीचे a square plus b square है तो a square plus b square under root का whole square ही तो है यह क्या है यह actual में अगर मैं a square plus b square की मुझे value put करनी है तो क्या करूँगा a square plus b square के उपर whole square और इसको solve करूँगा तो मेरे पास निकल कर आ जाएगा z inverse equals to z का conjugate और यह actual में आपके पास क्या है z का mode का है whole square अब बताव समझ मैं है यह जो value है आपके पास a square plus b square मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ क्या कुछ भी नहीं किया मैंने unroot लगा के square लगा दिया लगा के square लगाने का मतलब यही तो value है और मैं इसकी जगे z का mode का square लिख सकता हूँ क्या हाँ से लिख सकते हूँ तो यहां से concept निकल कर आया हमरे रपस यहां से concept निकल कर आया है और पस क्या निकल कर आया कि जो z inverse है वो z के mode का square होता है वो z के conjugate के वराबर होता है तो आपको तीनों में से जो भी दो value दे रखी हो एक आप unfind कर सकते हो इस तरीके से पता हो समझ में आया है कि हम दो यहां से आपको अगर doubt हो रहा हो तो मैं बता देता हूँ a square plus b square है इसके ओपर root लगा के square लगा दिया पहले तो मैंने root लगा के क्या लगा दिया square लगा दिया क्योंकि root को जब मैं वापस open करूँगा half और फिर into two तो यह cut के actual में यही बनेगा आप इस cheese की value मेरे पास modulus थी उपर square में लगाई दिया simple यह हो गया आपका यहां तक यहां तक कोई doubt है नहीं है इसकी कुछ properties बता देता हूं मैं आपको क्या बता देता हूं इसकी कुछ properties कैसे अगर z1 into z2 का mode दे रखा तो actual में वह z1 का mode और प्लस माइनस z2 तो उसको भी आप z1 का conjugate और z2 का conjugate करके multiple आपको ऐसे divide में दे रखा है z1 upon z2 का conjugate तो आप उसको z1 का conjugate upon z2 का conjugate करे सकते हूं ठीक है और बताता हूं आपको मैं यहां पे अगर आपको z1 plus minus z2 का conjugate दे दिया है तो आप उसको Z1 का conjugate प्लस माइनस Z2 का conjugate कह सकते हो ठीक है और कौन से रहेगा इसमें देखो Z1 Z2 आ गया और आप ले सकते हो Z1 का conjugate का mode और Z2 का तो इसको आप Z1.Z2 आप मोड यह भी कह सकते हो यह समझ में आगए यह कुछ प्रॉपर्टीस है जो आपको बता हो यह इंपॉर्टन फॉर्मूला है जो यहां पर मोचली एक्साइज में यूस होने वाला है क्या रखना कि Z inverse जो होता है उसको जब मैं Z के mode के square से multiply करूँगा तो मेरे पास Z conjugate निकल कर आ जाएगा बताओं यहां तक समझ में आ गया I hope आपको सारा basic concept clear किया होगा हमने अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा तो please like share and चैनल को subscribe कर लो तक कि इसी तरीके से हम पूरा basic concept आप लोग के साथ share करे और अब future के अंदर जो है J